तो गाइस कैसे हो? देखो, अगर तुम्हें ट्यूटोरियल हेल से निकलना है ना तो तुम्हें प्रोजेक्ट बनाने पड़ेंगे, राइट। हमने अभी तक जितना भी सीखा है उसमें हमने लाइक बेसिक चीज़ें सीखी हैं, राइट। बट हम उसमें क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स का यूज़ कैसे कर रहे थे वो हमने सीखा है, बट अगर हम उसको प्रोजेक्ट में अप्लाई करेंगे तो और ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा, ठीक है। तो आज का प्रोजेक्ट बहुत ही अच्छा होने वाला है क्योंकि हम क्या बनाने वाले हैं, हम थोड़ा शुरू से स्टार्ट करेंगे। जैसे आपने अपनी ट्रेन टिकट बुक की होगी, right. If you have booked your train ticket, I hope आपने सबने किया होगा I R C T C से, right. I R C T C app से आप क्या कर सकते हो, you can log in, you can sign up, और आप अपनी टिकट बुक कर सकते हो, आप अपनी ट्रेन सर्च कर सकते हो, और आप सीट्स देख सकते हो कौन सी अवेलेबल है, कौन सी सीट आपको बुक करनी है। तो इस प्रोजेक्ट में हम उसका बैकएंड बना रहे होंगे, ठीक है। बैकएंड बना रहा हूँ, काफ़ी कूल प्रोजेक्ट होने वाला है। जितना भी हमने सीखा है और भी चीज़ें हम अप्लाई करते हुए सीखेंगे। यही एक मेथड होता है ट्यूटोरियल हेल से निकलने का। अगर आप सिर्फ वीडियोस देखते जाओगे और कुछ भी नहीं बनाओगे तो then जितना भी आपने सीखा है उसको अप्लाई नहीं कर पाओगे, तो वो सब वेस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हम प्रोजेक्ट स्टार्ट करेंगे, कोशिश करेंगे तीन से चार वीडियोस में बैकएंड ख़त्म करने का, और इसमें हम बहुत सी चीज़ें सीखेंगे। राइट फ्रॉम डिज़ाइनिंग, आप अपना डिज़ाइन कैसे करते हो दिमाग में, low level design कैसे करते हो, टू the implementation, ठीक है। और फ्यूचर में अगर आप अच्छे से सपोर्ट करते रहे तो हम इसका फ्रंट एंड भी लेके आएंगे, किसी अच्छे बंदे को, एक्सपर्ट को हम इनवाइट करेंगे and he will make front end in Flutter, React, जो भी है उसको करना है, then we will make it a full fledged app. But अभी हम इसका बैक एंड बनाएंगे, बहुत मज़ा आने वाला है। सबसे पहले लाइक कर दो और शेयर कर दो वीडियो यार, सब्सक्राइब करके जाना। करते हैं स्टार्ट। तो ये जो प्रोजेक्ट है, आप सबसे पहले इसका बेनिफिट क्या है, आप क्यों करेंगे इस प्रोजेक्ट को, राइट। सबसे पहले आपको थोड़ा सा ये पता चलेगा इंडस्ट्री में आप जब भी एक प्रोजेक्ट को बनाते हो, किसी सर्विस को इंप्लीमेंट करते हो तो कैसे करते हो, right. What is the way that you follow to implement different things in your industry, right. So first thing is that, and second thing is आप इसको अपने रिज्यूमे में ऐड कर सकते हो, because I will give you some homework also that you have to do so that you will do something by your own and you will know कि how things work, okay. तो रिज्यूमे में ऐड कर सकते हो। और अगर आप बैकएंड की तैयारी कर रहे हो तो ये एक प्रोजेक्ट मस्ट आपको करना ही चाहिए, क्योंकि इसमें आप बहुत सारी चीज़ें सीख रहे होगे। तो a lot of things you will learn, so learning काफ़ी अच्छी होने वाली है। सेकंड थिंग, आप इसको low level design कैसे करते हो। सबने सुना होगा low level design जी। सब आप जाओगे किसी यूट्यूब चैनल पे तो they will teach you solid principle, some design patterns, but that's not the way that I think कि जैसे पढ़ना चाहिए। You should know low level design, but implement करते हुए अगर उसको सीखोगे तो बहुत अच्छा समझ आएगा, ट्रस्ट मी। तो low level design हम सीखेंगे कि कैसे अपन आप सर्विस uh, को डिज़ाइन करोगे एंड फिर आप उसको इंप्लीमेंट करोगे, not like straight away coding start कर दी और बाद में समझ आया कि भाई uh, थोड़ा डिज़ाइन में दिक्कत हो गई है तो ये नहीं करना चाहिए था, राइट। सो Low level design अगर कोई इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर रहा है तो उस उसको भी इससे फ़ायदा होने वाला है, ठीक है। और low level design हम इसमें कर रहे होंगे, इसमें हम काफ़ी को, कोडिंग, अच्छी कोडिंग प्रैक्टिसेस हम फॉलो कर रहे होंगे और काफ़ी कुछ कर रहे होंगे। बस पूरी वीडियो एंड तक देखना तो काफ़ी कुछ समझ आ जाएगा, और वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना, राइट, क्योंकि वाइडर ऑडियंस तक हम हमें पहुंचना है, ये हमारा टारगेट है। तो विदाउट एनी फर्दर अडू हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कोई भी आपको इंटरव्यूअर बोलता है कि इस बैकएंड को, इस सर्विस को डिज़ाइन करना है, तो सबसे पहली चीज़ होती है आपको उसकी फंक्शनल रिक्वायरमेंट नोट डाउन करनी होती है। डायरेक्ट कोड कभी भी नहीं करना, फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स आपको करनी है गैदर। इंटरव्यूअर से पूछना है, क्वेश्चन करने हैं, सब कुछ करना है, ठीक है। सो, सबसे पहली फंक्शनल रिक्वायरमेंट क्या है, आपका कोई भी I R C T C है, उस पर जब भी कोई यूज़र आएगा, so user should be able to log in and sign up, able to log in, रुको यार, एंड साइन अप, ठीक है। सबसे पहली बेसिक रिक्वायरमेंट ये है। उसके बाद क्या है, उसके बाद आप अपना फेच कर सकते हो। आपकी अगर कोई बुकिंग है या फिर आप फेच करना चाहते हो ट्रेन्स, है ना, फेच ट्रेन्स, या फिर मैं बोलूँ सर्च ट्रेन कर सकते हो, सर्च ट्रेन्स कर सकते हो आप by searching station A to B. ये एक रिक्वायरमेंट है, ऑब्वियस ही बात है, अगर आप सर्च कर पाओगे तो ही ना ट्रेन सेलेक्ट करोगे, राइट। तो एक ये चीज़ है बेसिक सी। और उसके बाद क्या है, उसके बाद है अपने पास शो अवेलेबल सीट्स, ठीक है। अब आपने ट्रेन को सिलेक्ट कर लिया, उसमें कौन कौन सी सीट्स हैं अवेलेबल वो भी आपको पता करना रहेगा, राइट। तो शो अवेलेबल सीट्स ये हो गया। उसके बाद आप क्या करना चाहते हो, आप अपनी सीट को बुक करना चाहते हो, राइट, बुक सीट करना चाहते हो, वो करना है अपने को। तो फिर आपको क्या करना है, टिकट आप फेच कर सकते हो। आप अपनी कोई टिकट होगी आपको, obviously if you are booking a train you should get a ticket, right, bare minimum requirement. So ticket fetch या फिर डाउनलोड, कुछ भी, राइट, ओके। तो uh, अभी के लिए इतना रखते हैं, और भी रिक्वायरमेंट्स हैं, वैसे काफ़ी रिक्वायरमेंट्स हैं, जैसे वो आपको होमवर्क दूंगा, तो don't worry, you will be able to do it, just you have to follow the video, ठीक है। अब उसके बाद हम करते हैं, हमने फंक्शनल रिक्वायरमेंट गैदर कर ली। अब जब भी आप किसी भी सर्विस को लिखते हो उसका आपको low level design पहले बनाना है। The first thing you have to do is prepare a low level design of your service and then start implementation. Okay, there is one more thing like high level design. जब आप किसी और सर्विस के साथ इंटरेक्ट करते हो, but as of now we are focusing on I R C T C backend, तो हम इसको सिर्फ low level design में देखेंगे कि डिज़ाइन कैसे करना है। तो सबसे पहले low level design में आप बनाते हो entities.
entities क्या होता है? entities वो चीज़ होती है जो एक कंक्रीट चीज़ होती है। लाइक like, मैं बोलूँगा कि इसमें कौन कौन सी entities है, कौन कौन सी फिजिकल चीज़ें हैं। सबसे पहली फिजिकल चीज़ है यूज़र। अगर मैं बोलूँ कि आपको एक एंटिटी बनानी है, वो होगी यूज़र। उसके पास क्या क्या होगा? देखो यूज़र की entities मैं बोलूँगा उसका एक नेम होगा। देखो ऑब्वियस सी बात है, एक बात मैं आपको बता दूं, कोई भी low level design में एक डेफिनेट अप्रोच नहीं होती कि आपको यही करना है। इसमें बहुत सारे आइडियाज़ आ सकते हैं। अब मैंने नेम लिखा, कोई बंदा बोले कि यूज़र नेम लेते हैं, क्यों नेम लेना है किसी का, राइट? तो कुछ भी हो सकता है। तो आपको अपने अंडरस्टैंडिंग के अकॉर्डिंग कोई भी सिस्टम को डिज़ाइन करना होता है ताकि वो स्केलेबल हो, फ्यूचर में आप उस पर और चीज़ें ऐड कर पाओ। अब मैं दूसरा बोलता हूँ हैश्ड पासवर्ड। हैश्ड पासवर्ड मतलब आप अगर किसी यूज़र को बोल रहे हो कि एक यूज़र एंटिटी है, उसके पास क्या क्या होना चाहिए, एक नेम होना चाहिए, एक पासवर्ड होना चाहिए। अब अगर मैं सीधा पासवर्ड स्टोर कर दूं, let suppose उसका पासवर्ड है one two three four five, तो अगर मैं सीधा स्टोर कर दूं one two three four five and खुदा ना खास्ता if in future someone is trying to access my D B and he is able to see the password, then एक प्रॉब्लम है। तो वहाँ पे एक पासवर्ड कोई इनक्रिप्टेड फॉर्मेट में होना चाहिए। ये इनक्रिप्ट कैसे करेंगे? एक लाइब्रेरी यूज़ करेंगे तो वो भी ठीक है। फिर मैं बोलता हूँ एक लिस्ट होनी चाहिए हमारे पास, यूज़र ने कौन कौन सी टिकट बुक कर रखी है। अब जिसको ये नहीं पता कि लिस्ट क्या होता है, पिछली वीडियो देखो समझ आ जाएगा, नहीं भी पता जब हम इंप्लीमेंट करेंगे समझ जाएगा। टिकट्स टिकट्स बुक्ड, ये एक तीसरी प्रॉपर्टी होगी। अब चौथी प्रॉपर्टी मैं बोलता हूँ यूज़र आईडी। हर एक यूज़र एक यूनिक यूज़र होगा, तो उसको एक हम आईडी दे देते हैं जो हम देंगे U U I D. U U I D एक यूनिक आईडी होती है, ये भी हम देखेंगे इंप्लीमेंटेशन में, ठीक है। तो ये सबसे पहली अपनी एक एंटिटी होगी यूज़र एंटिटी, कि आपके ये प्रोजेक्ट में एक एंटिटी होगी जो है यूज़र एंटिटी। अब दूसरी एंटिटी क्या होगी, गेस करो, वीडियो पोस्ट करो और गेस करो क्या होगा। ट्रेन बुक कर रहे हो भाई, क्या क्या आपके पास होना चाहिए। तो अगर आपने टिकट गेस किया है तो सही है, और भी कोई एंटिटी गेस की है तो माइंड में रखो उसको, आगे जाके देखेंगे क्या सच में उसकी एक एंटिटी बन सकती है या नहीं, राइट। ओके, तो टिकट में सबसे पहले मैं टिकट में बोलता हूँ स्ट्रिंग एक टिकट आईडी ले लेते हैं। अब मैं ये low level design कर रहा हूँ, अब जब हम इंप्लीमेंटेशन कर रहे होंगे maybe there are some things that we want to change and that's completely normal. I am again repeating, that's completely normal if you are changing the things on the go, क्योंकि low level design एक काइंड ऑफ आइडिया है, it's not a concrete implementation process. Okay fine, चलो अपने पास टिकट आईडी आ गई। अब अपने पास यूज़र आईडी भी होनी चाहिए। हर एक टिकट ऐसे तो नहीं है कि बस टिकट है, वो टिकट जनरेट हुई है किसी यूज़र के लिए हुई होगी, तो वो एक यूज़र आईडी हम उसमें स्ट्रॉन्ग कर लेंगे स्टोर, जिसमें पता चल जाएगा ये टिकट किस यूज़र को बिलोंग करती है, ताकि हर एक टिकट एक ही यूज़र की हो, एक टिकट तीन यूज़र के पास ना हो ऑब्वियसली, राइट। उसके बाद हम बोलते हैं सोर्स। सोर्स मतलब कहाँ से वो स्टार्ट हो रही है उसकी ट्रेन, और एक स्ट्रिंग रखेंगे अपन डेस्टिनेशन।
और कहाँ तक उसकी ट्रेन जा रही है, ये पता चल गया। अब अपन रखते हैं एक डेट टाइम, ये एक डेटा टाइप है, डेट टाइम या फिर डेट होगा, देख लेंगे, डेट ऑफ ट्रैवल। ये टिकट जो है ऑब्वियसली आपको ये, ये टिकट, अब मान लो एक यूज़र है वो ट्रैवल कर रहा है और वो पंद्रह दिन बाद सेम टिकट यूज़ कर लिया, तो क्योंकि उसमें यूज़र आईडी है, सोर्स है, टिकट आईडी है, डेस्टिनेशन है, राइट। तो डेट ऑफ ट्रैवल आपके पास होनी चाहिए और एक उसमें होगा ट्रेन, ये किस ट्रेन की है। अब आप बोलोगे कि यार हमें ये तो समझ आ रहा है जो आप लिख रहे हो, ये स्ट्रिंग है ना, स्ट्रिंग समझ आ रहा है हमें, स्ट्रिंग डेट टाइम भी समझ आ रहा है क्योंकि ये डेट ऑफ ट्रैवल का ऑब्जेक्ट का सॉरी फील्ड का जो डेटा टाइप है वो डेट टाइम है, that's completely fine. But if you are thinking about कि ये ट्रेन क्या है, that is what a data type is, a class is. मैं बोल रहा हूँ कि इस टिकट में एक ट्रेन क्लास भी स्टोर होगी। कैसे? तो हम एक ट्रेन एंटिटी भी करेंगे। तो जिस जिसने गेस किया था ट्रेन एंटिटी, तो you are correct, एक ट्रेन एंटिटी भी होगी, ठीक है। एक ट्रेन भी एक फिजिकल चीज़ है जो अपनी एंटिटी को रिप्रेजेंट करेगी हमारे प्रोजेक्ट में, ठीक है। अब ट्रेन के पास क्या क्या हो सकता है, अगेन ये कोई फिक्स चीज़ नहीं है, आप इसमें कोई भी कितनी भी फील्ड ऐड कर सकते हो, बस सेंस बनाना चाहिए। तो ट्रेन आईडी होनी चाहिए ऑब्वियसली, हर एक ट्रेन यूनिक होती है। तो उसके बाद हम ट्रेन नंबर भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। जो जो आपने रियल लाइफ में चीज़ें देखी हैं कमेंट करो, जो और चीज़ें ऐड कर सकते हैं अपन, राइट, तो वो भी कमेंट कर देना। अगेन मैं बोल रहा हूँ डेट टाइम, हर कोई ट्रेन जो है डिपार्चर टाइम होगा उसका, डिपार्ट टाइम, ठीक है, एंड उसका होगा end time, date same same object है, अराइवल एंड टाइम मतलब जब वो उसकी जर्नी एंड हो जाएगी या फिर अराइव होगी जब, है ना। उसके बाद मैं बोलता हूँ कि हम ट्रेन में कौन कौन सी सीट्स हैं उसको हम ऐसे स्टोर कर सकते हैं एक मैट्रिक्स में, ऐसे स्टोर कर सकते हैं, जो जो सीट्स बुकड हैं उसको zero zero zero, let suppose ये बुकड है उसको वन, ठीक है, अनबुकड वाले को जीरो जीरो। तो मैं ऐसे बोल सकता हूँ ये एक ट्रेन का डिब्बा है। अगर देखो it's all about data structure, आप उसको कैसे इंप्लीमेंट करना चाहते हो। अगर आपकी ट्रेन है, एक साइड में मैं बोलता हूँ कि तीन सीटें हैं, एक लोअर, एक मिडल, एक अपर, दूसरे में दो सीटें हैं, एक लोअर एक अपर। तो मैं क्या इसको एक एक लाइन को, एक रो को ऐसे रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, एक दो तीन चार पाँच, रो में ऐसी चीज़ें कर सकता हूँ ना मैं। It's all about your thinking, आप ऐसे कैसे करना चाहते हो, मैं ऐसे कर रहा हूँ, ठीक है, आप कोई और मेथड से कर सकते हो। It's all about how you are using your data structure and which data structure you want to use, right. तो मैंने बोल दिया कि हम पाँच पाँच जीरो रख रहे हैं, तो पाँच मतलब तीन इधर दो उधर सीटें, ठीक है। अब ऐसी एक मैट्रिक्स बन जाएगी, एक डिब्बा बना सकते हो या फिर पूरी ट्रेन बना सकते हो। अब ये सारी सीटें बुक है, मान लो तीन चार सीटें बुक हैं, उसको मैंने वन मार्क कर दिया। तो हम इसको टू डी मैट्रिक्स में स्टोर कर सकते हैं। और मैट्रिक्स क्या होती है, लिस्ट ऑफ लिस्ट। ये हर एक एक लिस्ट ऑफ लिस्ट या एरे ऑफ एरे कुछ भी बोल सकते हो। तो टू डी लिस्ट कुछ नहीं है, बहुत सारी लिस्ट हैं, उसको मिला के एक टू डी लिस्ट बनती है जिसको हम बोलते हैं मैट्रिक्स, ठीक है। I hope इतना समझ आया होगा मैट्रिक्स कैसे होती है।
टू डायमेंशन लिस्ट को मैट्रिक्स बोल देते हैं। नहीं समझ आया, जब इंप्लीमेंट करेंगे तब समझ आ जाएगा, don't worry. तो मैं बोलता हूँ list of list boolean, boolean मतलब जीरो या वन। मैं रैपर यूज़ कर रहा हूँ, बुलियन रैपर, ये नल भी हो सकता है, ठीक है। तो इसको मैंने बोल दिया सीट्स, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया अपनी ट्रेन एंटिटी, ठीक है। अब मैंने बोला कि अब आपने एंटिटीज़ डिफाइन कर दी हैं, आपके पास एक यूज़र है, आपके पास एक टिकट है, आपके पास ट्रेन है। एंटिटी दोबारा बता देता हूँ, एक ऐसी क्लास है जिसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं, राइट। ट्रेन की कुछ प्रॉपर्टीज़ होंगी, कुछ यूज़र की प्रॉपर्टीज़ होंगी, कुछ टिकट की प्रॉपर्टीज़ होंगी। अगर आपको कोई और ऑब्जेक्ट लग रहा है कि कोई भाई ये फिजिकल वर्ल्ड में ये ऑब्जेक्ट की भी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, प्लीज़ इसको भी एक एंटिटी बनाओ, तो आप कमेंट कर देना, उसको भी हम एक एंटिटी बना सकते हैं, it's not a problem. अब इन सब एंटिटीज़ को यूज़ कौन करेगा? उनको यूज़ करता है सर्विस, ठीक है। तो आपको इतना समझ आ गया। तो सबसे पहले हमने बोला एंटिटीज हमने बनाई, अब हम बोल रहे हैं कि भाई सर्विस बनानी पड़ेगी जो इनको यूज़ करेगा, राइट। अब टिकट बुक कैसे होगी? टिकट हमने बना दिया, बुक कैसे होगी? उसका बिजनेस लॉजिक लिखना पड़ेगा, right. We have to write some business logic in our service, right, and that business logic is called service. तो अब हमें सर्विस लिखनी है, तो कौन कौन सी सर्विस हो सकती है भाई? तुम्हें ट्रेन की टिकट बुक करनी है फर्स्ट ऑफ ऑल। अब तुम फंक्शनल रिक्वायरमेंट को सोचो, यूज़र को लॉगिन साइन अप करना है, यूज़र को पासवर्ड वासवर्ड देना है, उसको सेव करना है, यूज़र की इन्फॉर्मेशन एटसेट्रा एटसेट्रा। तो एक हम बना देते हैं user service, user booking service, ठीक है। अब इसमें क्या क्या कर सकते हैं, मैं हाई लेवल लिख रहा हूँ, जो जो मेरे को अभी याद आ रहा है, जब हम कोड कर रहे होंगे तो हम चेंज करेंगे काफ़ी कुछ, है ना। तो अभी हमें क्या पता है, यूज़र लॉगिन होना चाहिए, एक ये हम उसमें फंक्शन लिखेंगे और इसमें हम यूज़र पास कर सकते हैं, ठीक है। कौन सा यूज़र को लॉगिन करना है। अब यूज़र को साइन अप करना चाहिए, तो sign up same user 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 उसका डेटा टाइप है। अगेन हमने जो यूज़र बनाया है ऊपर, जो क्लास बनाई है यूज़र, वो हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, राइट। कोई बात नहीं, जब यूज़ होगा समझ जाएंगे। फेच बुकिंग, किसी यूज़र की बुकिंग फेच करनी है, अगेन यूज़र पास करो, whatever. Cancel booking, cancel booking, ठीक है। बुक टिकट, ठीक है, टिकट बुक करनी है, स्ट्रिंग ए और स्ट्रिंग बी, ए से बी जाना है मुझे, ठीक है, ए स्टेशन से बी स्टेशन जाना है, तो उसकी टिकट बुक करनी है, तो मैं दो आर्ग्यूमेंट्स ले लूँगा अपने फंक्शन में। तो ये समझ गया, चलो ठीक है, ओके। अब वैसे ही ट्रेन सर्विस आएगी अपने पास, ट्रेन सर्विस, ठीक है। अब इसमें क्या क्या होगा, इसमें होगा सर्च ट्रेन्स, सर्च ट्रेन होगा। ऑब्वियसली आप अपनी ऐप खोल रहे हो, उसमें भाई कुछ तो होना चाहिए ना जहाँ पे आप सर्च करोगे। तो string A, string B. String A क्या है हमारे पास, अगेन स्ट्रिंग ए है हमारा किस स्टेशन से वो चलेगी, बी कहाँ तक जाएगी, ए टू बी, ठीक है। ट्रेन सर्विस, हमने ट्रेन सर्च कर ली। अब हम बोलेंगे कोई भी ट्रेन सर्विस है, गेट सीट्स अवेलेबल। ये भी मैंने एक मेथड बना दिया कि उस एक मेथड बना दिया जिसमें मैं ट्रेन पास करूंगा। कोई भी ट्रेन है, let suppose T one एक ट्रेन है, उसकी मुझे सीट्स जाननी है, तो मैंने एक मेथड बना दिया। तो ये ट्रेन सर्विस में अभी अपन दो मेथड रखते हैं। तो यहाँ पर तक समझ आ गया। एंटिटीज़ बनाई हमने, हमने सर्विस बनाई, उन एंटिटीज़ को यूज़ कर रहे हैं। जो एंटिटी एक कुछ नहीं है, एक फिजिकल वर्ल्ड में जो भी आप एक फिजिकल चीज़ है जिसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं, that can be represented as an entity, and those entities can be used by a service, and service is nothing but a business logic implementation of our entities. ठीक है, इतना समझ आ गया। तो ऐसे हम इंप्लीमेंट करेंगे। तो अगली वीडियो में मिलते हैं, पर उस तब तक के लिए आपको क्या करना है, इंटेलीजे इंटेलीजे ये आपको I D E download करनी है, हम विजुअल कोड यूज़ नहीं करेंगे। और दूसरा आपको ग्रेडल ग्रेडल इंस्टॉल कर लेना है। अगर विंडोज़ पे हो तो उसके लिए कर लेना, मैक पे हो तो मैक पे, लाइनक्स पे हो तो लाइनक्स पे कर लेना। तो आपको ये दो चीज़ें, एक इंटेलीजे I D E install करनी है, ग्रेडल इंस्टॉल करना है। अगर आपने ये इंस्टॉल कर लिया है तो नेक्स्ट वीडियो पे चले जाओ, वहाँ पे हम अब कोड करेंगे, काफ़ी कुछ चीज़ें सीखेंगे। Bye bye.